हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जाती है। हमारी website W W Steno for all dot com, जिसका फ्रंट पेज ये है, आप देख सकते हैं। होम होम ये पेज है। प्राइस जिसके अंतर्गत हम डिक्टेशन दे रहे हैं उसमें प्लान आपको हम दिखा देते हैं। Target for stenographer, target for stenographer में जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आपको यहाँ मूल्यांकन की सुविधा मिलती है। यहाँ देख सकते हैं ये प्लान है आपका टारगेट आशुलिपिक हिंदी वन। प्रतिदिन चार डिक्टेशन आपको यहाँ मिलती हैं अस्सी से सौ शब्द प्रति मिनट की गति पर, और साथ ही एक सौ दस अभ्यास रहती हैं आपकी टोटल। स्वतः मूल्यांकन सुविधा एक माह के लिए रहती है। प्रतिदिन संपादकीय निबंधमाला, नई डिक्टेशन और फ्री प्रतिदिन लिखित परीक्षा संबंधी सामग्री यहाँ पर स्टडी मटेरियल आपको रहता है। और उसके साथ में जॉब्स, Steno से रिलेटेड जो भी है जॉब यहाँ पर रहती हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए आप यहाँ क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ आप एक बार यहाँ से दोबारा से चूज़ करना पड़ेगा आपको टारगेट आशुलिपिक, नाम, number, phone number, email ID, user name, password आप कंफर्म करेंगे और स्क्रीनशॉट के साथ में हमें शेयर कर दीजिए सेटअप साइन अप करने के बाद। ये नहीं कि आपको बार बार ऑलरेडी लॉगिन है मेंबर, उस तरह से अगर मैसेज आता है तो आप बार बार दस बार पंद्रह बार रजिस्ट्रेशन करें। आपको केवल एक ही बार रजिस्ट्रेशन करना है और जिस प्लान के लिए आप पेमेंट करना चाहते हैं उस प्लान के अंतर्गत जो पेमेंट हमने यहाँ पर दिया हुआ है प्राइस में सभी नंबर के नीचे दिया हुआ है, ये नंबर दिया हुआ है। यहाँ फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, कुछ भी आप किसी भी माध्यम से पेमेंट करके स्क्रीनशॉट हमारे इसी नंबर पर शेयर कर सकते हैं या फिर हमारे कॉन्टैक्ट लॉगिन में यहाँ पर कॉन्टैक्ट में आप नंबर देख सकते हैं, कॉन्टैक्ट में नंबर दिया हुआ है, यहाँ आप शेयर कर सकते हैं। चलिए आते हैं डिक्टेशन की ओर। सभी तैयार रहें, रेडी। वर्तमान समय संकटों से भरा हुआ है। पूरा देश महामारी से लड़ रहा है। विपत्ति ने पूरे राष्ट्र को अपनी भुजाओं में जकड़ लिया है। यह समय घुटने टेकने का नहीं है, बल्कि धैर्य और साहस से विपत्ति का प्रतिकार करने का है। संकट के सामने यदि हम झुक गए तो हम और अधिक कमजोर हो जाएंगे। इस समय धैर्य की खुराक लेने की आवश्यकता है। धैर्य ही हमें विजेता बनाएगा। धैर्य से लिए गए निर्णय परिणामदायी होंगे। नकारात्मकता हमारे ऊपर हावी नहीं होगी।
हम भीतर से कमज़ोर भी नहीं होंगे। यदि हमने धैर्य का साथ खो दिया तो हम आधी लड़ाई यूं ही हार जाएंगे। यदि हमें महामारी से जीतना है तो पहले अपने भीतर धैर्य को जगाना होगा। धैर्य होगा तो अनुशासन पैदा होगा, सकारात्मक भाव जागेंगे। उसके बाद ही हम इस लड़ाई को जीत पाएंगे। हमें सकारात्मक शक्ति को बढ़ाना ही होगा। विचारों में नकारात्मकता को आने से रोकना होगा। नकारात्मकता धैर्य के कदमों को आगे बढ़ने से रोकती है। अगर इस समय कदम लड़खड़ा गए तो बहुत बड़ा विचलन पैदा होगा, जो हमें इस युद्ध में कमज़ोर साबित करेगा। हमें स्वयं को इस विचलन से बचाना होगा। हर कालखंड में मानव जाति की परीक्षा हुई है, महामारियां भी आई हैं, बड़ी संख्या में जनहानि भी हुई है, परंतु उसके बाद भी उजास और उल्लास का सूरज चमका है। आरोग्य की वर्षा भी हुई है। मनुष्य जाति से खुशहाली के गीत भी गाए हैं। आज भले ही आसमान में महामारी के घनघोर बादल गर्जन कर रहे हैं, उसकी प्रबल ध्वनि हमारे कानों को विदीर्ण कर रही है, लेकिन यदि धैर्य के रथ पर सवार होकर चलेंगे तो निश्चित ही ये बादल छंट जाएंगे। हमें स्वयं के अस्तित्व के लिए धैर्यपूर्वक लड़ना होगा। यह धैर्य की नैया ही हमें इस विकट संकट के चक्र से बाहर निकालेगी। महामारी की विकराल लहरें जल्द ही शांत होंगी। हम सब मिलकर पुनः जीवन के नव गीत गाएंगे।
चीन सरकार के सबसे महत्वपूर्ण मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स के एक ताज़ा संपादकीय ने दुनिया भर के कूटनीतिक और रणनीतिक प्रेक्षक प्रेक्षकों को चौंका दिया है। इस समाचार पत्र और उसकी संपादकीय टिप्पणियों को चीन के कम्युनिस्ट शासकों की नीति का आधिकारिक हिस्सा माना जाता है। इस संपादकीय में ग्लोबल टाइम्स ने चीन को एक सुपर पावर बताते हुए अमेरिका को धमकी दी है कि दक्षिणी चीन सागर को लेकर अगर दोनों देशों के बीच युद्ध हुआ तो उसमें अमेरिका की हार होगी। चीन ने यह धमकी जापान के दक्षिणी सागर क्षेत्र में चल रहे जापान, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस के सैनिक अभ्यास में अमेरिकी सेना के भी शामिल होने पर दी है। चीन की ओर से यह धमकी एक ऐसे मौके पर आई है जब दुनिया भर में वुहान वायरस के हमले के कारण चीन के खिलाफ सामूहिक अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई की संभावनाएं बढ़ रही हैं। चीन की नई आर्थिक और सैनिक ताकत उसके कम्युनिस्ट नेताओं के सिर पर चढ़ गई है। इस ताकत में मदमस्त होकर चीन सरकार हर किसी देश पर धौंस जमा रही है और छुट्टे सांड की तरह हर किसी भी देश से भिड़ने में लगी हुई है। दक्षिणी चीन सागर और पूर्वी चीन सागर में बरसों तक आतंक मचाने के बाद अब चीन की नौसेना प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अरब सागर और अदन की खाड़ी जैसे दूरस्थ समुद्रों में नौसैनिक अड्डे बनाकर पूरी दुनिया के लिए एक नई चुनौती खड़ी कर रही है।
बीजिंग की हेकड़ी का यह हाल है कि उसने चीन की मुख्य भूमि से 2000 किलोमीटर दूर तक के पूरे दक्षिणी साग दक्षिणी चीन सागर को अपना इलाका घोषित किया हुआ है। इनमें Malaysia, Philippines, Vietnam, Japan, Brunei और ऑस्ट्रेलिया समेत कई देश हैं। इनमें से कई देशों के सीधे नियंत्रण वाले विशेष आर्थिक क्षेत्र के भीतर घुसकर चीनी नौसेना ने कई द्वीपों पर कब्जा जमा लिया है और कई जगह तो समुद्र में उभरी चट्टानों के आसपास लाखों टन पत्थर मिट्टी डालकर अपनी सेना के ठिकाने और वायुसेना के लिए हवाई पट्टियाँ भी विकसित कर ली हैं। चीन का दावा है कि पूरे दक्षिणी चीन सागर और पूर्वी चीन सागर के गर्भ में छिपे तेल और खनिज संपदा पर केवल उसी का अधिकार है। पश्चिमी देशों को अब समझ आ रहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति निक्सन और उनके सहयोगी हेनरी किसिंजर ने चीन को बढ़ावा देकर बहुत बड़ी गलती की। अमेरिका ने तब तत्कालीन सोवियत संघ से डरकर कम्युनिस्ट चीन को ताइवान की जगह संयुक्त राष्ट्र का स्थायी सदस्य बनाने, सुरक्षा परिषद में उसे वीटो अधिकार देने, अपनी आधुनिक तकनीक और निवेश तथा अपने बाजार उपलब्ध कराने की जो गलती की, वह आज पूरी दुनिया को बहुत महँगी पड़ रही है। आज चीन ने लगभग सभी अमीर देशों की अर्थव्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था और यहाँ तक कि वहाँ की मीडिया में गहरी सेंध लगा दी है।
उसने छोटे और कमज़ोर देशों को अपनी बेल्ट एंड रोड योजना के तहत बे बेतहाशा उधार देकर और वहाँ के भ्रष्ट नेताओं को साधकर अपनी घरेलू और विदेश नीति पर भी गहरी जकड़ जमा ली है। हालांकि इन देशों के भीतर अब चीन के विरुद्ध आवाज़ उठने लगी है, लेकिन इन देशों के वोटों का इस्तेमाल करके चीन ने संयुक्त राष्ट्र समेत कई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को पंगु बना डाला है। ये हमारी डिक्टेशन समाप्त हो चुकी है। जिन्होंने प्लान लिया हुआ है वो जाकर प्लान के आधार पर कर सकते हैं अपनी गलतियों का मूल्यांकन।